और आजकल धरम के व्यापार करने वालों की बाड़ाई हुई है हाँ बहुत बड़ी फॉच खड़ी हुई है उनकी शराब का सबसे पहला फायदा शराब आपके कॉन्फिडेंस को बढ़ाती है इसी लिए किसी को नाचने का शौफ हो पर शरम से नाचने रहा हूँ बस दो ढगकन पिला दो क्या जाता है क्या परत पड़ता है और इस रास्ते पर हमको बढ़काने वाले दस बीस नहीं है सेक्ड़ों लोग है कि अगर इसलाम को पूरी दुनिया अगर सुरीकार कर ले तो इसमें कोई बुराई नहीं है तो इसी हिंदू धर्म को मैं तिलाजली देता हूँ हिंदू धर्म कुछ नहीं है और भगवान राम की जिंदगी के वो प्रसंग कभी नहीं सुनाते जो हम्में वीरता पैदा करें कहीं से दस करून लूटो कहीं से बीस करून कहीं से पच्चीस करून मैंने देखा है क्या-क्या पाखंड और नौटं की चलता है इन जिस समय नवाज पढ़ी जाये तो हम भी प्रयास करें कि अपनी भागवत बंद करके पाश मेट के लिए उनके लिए हम आला को प्रणाम करें क्या जाता है क्या परक्पड़ जाता है एक आया राम की कथा कहेगा दस करून लेके जाएगा दूसरा करश्व की कथा कहेगा और वो पंदरे करून लेके जाएगा मुझे मैं राम कखा में संकिर्टन कराता हूँ और बीच में हरी बोल कराता करता हूँ अली मुला अली मुला बुलाता हूँ और पूरी समा अली मुला का किर्टन करती है तो कहीं धर्मगुरू मुझे भी पूछते हैं कि आप हरी बोल के साथ अली मुला को क्यों लाते हैं मैं यह बापू नहीं है डाकू है बापू नाम तो शरम आती है कहते हुए जाने वाले हो कि यह दूसरा रास्ता है और इस रास्ते पर हमको भटकाने वाले दस-बीस नहीं है सेक्ड़ों लोग है रो जाते हैं और माला पकड़ा देते हैं राम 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 राधे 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 राम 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 राधे राधे बस यही करो देश तो ठीक हो जाएगा और ज्यादा उनसे तर्क करो तो कहने लगे तुम क्यों व्यर्थ चिंता करते हो तुम क्या लाए थे क्या ले जाओगे जो हो रहा है अच्छा हो रहा है देश लुट रहा है अच्छा हो रहा है आगे लुटेगा और अच्छा होगा वो हमको समझाते हैं और इसी को धरम कहते हैं, इसी को धरम कहते हैं, और आजकल धरम के व्यापार करने वालों की बाडाई हुई है, हाँ, बहुत बड़ी फौज खड़ी हुई है उनकी, एक आया राम की कथा कहेगा, दस करोड लेके जाएगा, दूसरा कृष्ण की कथा कहेगा, वो पंद्रे करो बोले भाले मू रख लोग डालते हैं उनके पात्रों में ले जा भाई ये बापू नहीं है डाकूएं बापू नाम तो शरमाती है कहते हुए कहीं से 10 करोड लूटो कहीं से 20 करोड कहीं से 25 करोड और आप लोगों की मजबूरी है कि काले धनका करें क्या income tax वाले पकड़ते हैं तो ये बापूं को देते रहते हो आप क्या करें उसका और ये बापूं लोग हमें सिखाते रहते हैं जो हो रहा है अच्छा हो रहा है मैंने देखा है क्या क्या पाखंड और नौटंकी चलता है भगवान राम की कथा कहने आते और भगवान राम की जिंदगी के वो प्रसंग कभी नहीं सुनाते जो हमें वीरता पैदा करें जो साहस पैदा करें राम की जिंदगी में बहुत सारा हिस्सा साहस का है वीरता का है जब चौदे वर्ष के लिए बनवास चले गए राम तो हमको सुनाई जाती है राम की जो कथाना उसमें कहते हैं, राम ने 14 साल एक ही काम किया, हाए सीते, हाए सीते, हाए सीते, हाए सीते, ये सुनाते हैं हमको, हाँ, ये ही सुनाते हैं निकाल के कहानी में से, और मैं कहता हूं कि राम को अगर हाए सीते, हे सीते, हाए सीते, ये ही करना था, 14 साल, तो दूसरा विवा क्यों कर लिया सेकड़ो राजा तैयार थे अपनी राजकुमारियों को राम को देने के लिए वो तो कर लेते दूसरा विवा क्योंकि हाए सीते हे सीते हाए सीते हे सीते एक इस्तरी के लिए अगर वो इतने ही बिलक रहे तड़प रहे ते दूसरा विवा कर लेते तो यह सब चुप साल वन में रहते हुए सेकणों राक्षसों का संघार किया उन्होंने मारा उनको और धर्म राज्य की स्थापना कराई ये कहानी नहीं सुनाते क्योंकि इससे वीरता पैदा होती है तो राम का जो आशु डलल डलल आशु निकलेंगे आपको भी रुलाएंगे खुद भी रोएंगे किस बात के लिए ओ राम को वण कंदिशनद मंच पर बैठ कर होता है अपने को तकलीफ नहीं होनी चाहिए राम की तकलीफों का वरनन कर एर कंडिशन मंच चाहिए एर कंडिशन घर चाहिए रहने के लिए एर कंडिशन कार चाहिए और चार्टिड प्लेन चाहिए आने और जाने के लिए तब राम की कथा सुनाई जाएगी जो राम जिंदगी भर पैदल चलते रहे जिनोंने अपना रत भी छोड़ दिया था अयोध्या से निकलते समय वो राम ने जिंदगी भर पैदल चलके काम किया और यहाँ एर कंडिशन कारों में घूम घूम कर चार्टेड प्लेन में घूम घूम कर राम की कथा सुनाते हैं वो कथा वता नहीं है वो उद्योग है व्यापार है बिना टैक्स का और मुझे बहुत शरम है यह कहते हुए समय आने पर प्रमान से बात करूँगा कि राम कथा कहने वाले ब्लैक मनी को वाइट मनी करने के काम में लगे हुए एजेंट है और इस से ज्यादा कुछ नहीं है और मुझे इस से भी बड़ी शरमाती है कहते हुए कि आप जो उनको दे रहे हैं दान के रूप में वो पैसा ब्याज पर उठा रहे है वो दूसरे लोगों को और आपके दिये हुए पैसे से धंदा बना रहे है अपना फिर ऐसे क्रश्न की कथा कहने वाले आ जाते हैं कहते हैं रादे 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 और कुछ कहो ही मत रादे रादे कंस को मारा, जरासंद को मारा, शिशूपाल को मारा, अधर्मियों को मारा, ये सब थोड़े में, रादे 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 बड़े में क्योंकि आपको कायर बनाना है ना, निर्वीरे बनाना है, नपुनसक बनाना है तो वीर्ता की कहानी क्यों सुनानी है तो चुन चुन कर ऐसी कहानिया सुनाते है और मैं आपको बहुत गंभीर बात कह रहा हूँ कि ये सारे हमारे देश में जो पाखंडी लोग है ना राम और क्रश्न की कता कहने वाले ये सरकारों के साथ मिले हुए है क्योंकि सरकारों ने इनको एक कान में मंत्र फूंका है तुम लोगों का ध्यान इस तरह भटकाते रहो ताकि कोई महगाई के खिलाफ न लड़े गरीबी के खिलाफ न लड़े बेरोजगारी के खिलाफ न लड़े अत्याचार के खिलाफ न लड़े वो डूबा रहे रादे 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 राम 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 बस इसी में और समझाते रो तुम क्या लाए थे तुम क्या ले जाओगे क्यों विर्थ चिंता करते हो जो हो रहा है अच्छा हो रहा है आगे होगा और भी अच्छा होगा एक रास्ता ये है अब दो रास्ते हैं अपने साम एक रास्ता भगत सिंग का उदम सिंग का चंदर शेकर का एक रास्ता हमारे ये धर्म गुरुओं का पाखंडीयों का जो राम की कथा कृष्ण की कथा मुझे बहुत ओफर आये है मैं आपको दिल का दर्द बता रहा हूँ सच में कहा रहा हूँ आपसे नाम नहीं लेता मुझे ओफर आए कि तुम कहां बेकार भटक रहे हो मेरे साथ आजाओ मैंने का बापू जी क्या होगा उसमें तो कहने लगे जितना मिलता है वो डबल हो जाएगा मैं बोलना कैसे तो नहीं का तुमारी वाणी में बहुत जोर है और मेरे पास लोगों की भीड़ इकठा करने का मजमा लगाने का तरीका है मैं ऐसा डमरू बजाता हूँ कि सब इकठे होते है और तुमारी वाणी में जोर बहुत है मिलके लूटेंगे थोड़ा तुमारा थोड़ा मेरा ऐसे खुले ओफर हैं मेरे पास और मैं कहता हूँ बापू जी माफ करो क्यों कहते हैं तुम्हें पैसे नहीं चाहिए मैंने का पैसे ही चाहिए होते तो बहुत रास्ते हैं मेरे पास यही एक बचा है पैसे ही कमाने हैं तो बहुत रास्ते हैं ये एक रास्ता थोड़ी है बहुत तरीके हैं पैसे कमा लूँ घर बना लूँ बीबी बच्चे ले आओं करोड़ पती हो जाओं दस करोड़ पती हो जाओं सो करोड़ पती हो जाओं बहुत आसान काम है ये तो थोड़ी चाला की हो तो सेकडों करोड बनाना बिलकुल मुश्किल नहीं है इस देश प्रंत में तो वही होगा ना सेकडों करोड हो गए एक दिन ड्याइबिटीस होगी एक दिन अर्थराईटीस होगा एक दिनर अरत अटेक आएगा मैं मर नहीं वाला हूँ तो तामस वरती आएगी मरना मुझे वहां भी है, तो क्यों ना इस रास्ते पे चल के मरूं, जहां सात्युक वरती भी है, मरना है ये तो पक्काई है, जिंदा तो कोई रहेगा नहीं, तो भगत सिंग्ग का रास्ता क्या बुरा, उदम सिंग्ग का रास्ता क्या बुरा, ने देखा है नजदीक से जाके, सब इंसूलिन लगाते हैं, खाते हैं गोलियां, अपनी डाइबिटीज नहीं मिटा पाते हैं, दूसरों को उपदेश देते फिरते हैं, ब्लेड प्रेशर सबको बढ़ा हुआ है, क्योंकि यह जो काला धन है न, इसका हिसाब किताब करने में बीपी ही बढ़ने वाला है, सब बीपी की गोलियां खाते हैं, सब डाइबिटीज के लिए शिकार हैं, तो दूसरों को उपदेश देंगे, तो मैं भी लग जाओं, वो एक रास्ता है, एक रास्ता, भगत सींग, उदम सींग, चंदर शेकर का भी है, मौत तो दोनों में ही आने वाली है, बस अंतर इतना है, एक मौत ऐसी आएगी, जिसको देश और समाज जिंदगी भर याद रखेगा, और एक मौत ऐसी आएगी, कोई पूछेगा ने, तो हमने तो चुन लिया है दूसरा रास्ता, भगत सींग वाला, उदम सींग वाला, और तै कर लिया है, कि ज जैसे भगत सींग, उदम सींग, चंदर शेखर ने गोरे अंग्रेजों को बगाया, वैसे ही हम आज के इन काले अंग्रेजों को मार बगाएंगे इस देश में से, और करना क्या है, करना तो एक ही काम है,